दर्शको एक पारत है जेश्च्य असी रेनेया, एक पारत है जड़ासी चोनेया, एक वातवरहना जड़ासानू कुद्रत ने दितासी, एक वातवरहना जड़ासी बना दितासी, साड़े गुरु सहवान ने सानू उपदेश दितासी कि पवन गुरु पानी पिता माता तरत मात, पवन नो असी धूशित कर देता है, पानी चे जहर कोल देता है, तो तरती ते हर्यावल दे लिवास दी जगा असी प्लास्टिक दी चद्रव शाय जा रहे हैं, एस सच है, पर सच बड़ा कोड़ा है, पर कोई वेखना नहीं चांदा, जैसे आले द्वाले विखे, हर पासे कूड़े टेर बदे जा रहे ने, तो उनाची प्लास्टिक दी जड़ी गिंतिया बहुच लाएं, प्लास्टिक दी भोतला, प्लास्टिक दे लिफाफे, प्लास्टिक दे मग प्ले टांग, ग्लास्टिक दे लिफाफे, हर पासे बिखरे नजरान देने, इस अब क्यों है, असी ओन्वाल ये नसला नू कहाँ चाहिए, जमीन ते वातवरन देना चानने है, इस अनू सोचना पावेगा, पर सोचना किसने है, की सोचना है, इसलिए की करंदी लोड है, जी असी ना कीता है, इस अन्जाम की होएगा, इस ते पिछे चुपे आवेगा संदेश की है, जड़ा की सानू जाक के सोचना चाहिए, दर्श को इस सारियां चीजां बारे गाल करनी है, पर मुक्ति गाल ते एह है कि ऐस वरी वातवरन दिवस्ता स्लोगन जड़ा सी 2018 दा, वेसी पी री यूस और रिफ्यूस प्लास्टिक, यानि कि प्लास्टिक जात वर्तों जड़ा मुर्तों परियोग हो सकता है, या तुसी प्लास्टिक नू ना करो, ना करो अपनी सेत वास्ते, ना करो वातवरन वास्ते, और ना करो ओन वलिया नसलानू स्वाच प्रांत दे दर्श को एस्ते आसी समवाद करना है गालबात करनी है और सनखुशी है कि ओस्ते विच सादे नाल आज महमान बनके आयने परदुमान सेंग जी ठुकराल जड़े की वातावरन प्रेमी हन हर्यावल पंजाब दे मुखी हन और नाने खुद करीब बती हजार तो वाद पौदे लगाए ने वातावरन दी सुरख्या बड़े चिंतित ते संबदने तने इना दे नाली आए ने आज मिस आशिका जैन आईएस जड़े की जॉइंट कुमिश्णर ने मिस्टल कॉर्परेशन जिल अंदर दरश को तुसी भी ये प्रोग्राम देख रहे हो दरहसल असी तो अ अपने आप चे बड़ी समवेदन शील है तुसी की मसूस कर देऊ पर कहा हो जी स्थिती बंदी पर ही है और वातावरन दा जो तुसी कह सकतो एक तस्वीर बन रही है तो कैसी तस्वीर साड़े सामने आ रही है आजकल देखो जी ऐस विले असी अगर गल करिए कश्मीर तो लेके कन्या कमारी तक जी तुस तौनू कदे रेलवेच या सडकां ते जान दा मौका मेले ते तौनू एक कच्रे दे पंढ़ार इस तरह नजरान के के इस तरह लगदा है के जड़ा लोका नू याथि कोई जानकारी नहीं है जा सरकार कोई सादन नहीं है इसनू समालन दा और लाइफ दे विच जड़ा प्लास्टिक है साड़े पैन भी साड़े कोई प्लास्टिक देने कार्च बरतन भी प्लास्टिक देने थेले प्लास्टिक देने कप ले ताँ वगएरा कपडे ड्राइग्लीन होके आंदेने सबजी रोज आंदी है एक तक्रीबन कार दे कर दे हैं ते फेर गली दे बेच कठा हो जन्दा है और चोक कर दा है नालिया नू सीवर नू और ये जड़े शेरां दे वेच पानी जड़ा फ्लडिक होंदी है साथी एक में साफ नहीं होंदे अड़ जन्देने बीचे एक बटा कारण है साथे गलीया में ज़े फ्लडा हर चीछ प्लास्टिक है प्रसाशन दे की जिम्मेवरी है प्रसाशन इसनू के में वेगदा है आश्यका जैन जी बैठे ने में जो पोजीशन है प्रसाशन दे तौर ते किड़ी वड़ी चुनौती है अपने आप चे तुसी देख रहे हो पी एस वातवरन नू साफ सुतरा रखना क्योंकि जैसी स्वाच स्वास्त सोना ते शक्षाली पार चाने है तो वातवरन ते साफ होना चाहिए और प्लास्टिक अपने आप चे साडी तस्वीर नू खराब कर रहा है बिल्कुल ठीक गाले जी तोडी उस दा कारण है एक प्लास्टिक दे यूज दा क्यूं प कोई भी प्रॉडक्ट ऐसा नहीं आया है साइन्स वालों की जैडी रिसाइकल हो सके ते जैडी इनी सौखी तरह से यूज हो सके ताइं करके साडी बॉटल्स साडी क्रॉकरी शादियों में फंक्शन्स में असी थर्मकॉल थे प्लास्टिक दी यूज कर दे हैं बड़ी कोई ना कोई ठिकाना उसका हो जाने वाला है चाहे सरकार उसको डिस्पोज ओफ कराए चाहे उसको इंडिविजुल खुद से करें लेकिन उसको या तो जला के करा जाएगा या उसको रीजाइकल करके करा जाएगा जो भी दो से तीन बार ही हो सकता है उसके बाद प्लास्टिक दां रीजाइकल भी पॉसिबिल नहीं है ते इस जा लॉट्uff सुल्यूशन एह ही है कि असी साड़ी प्लास्टिक दी कट तो कर सोको ए ना होए कि तुसी इक वरी इस्तेमाल करके फेर तुसी डस्ट बिन सुड़तो डस्ट बिन जड़ा है ओ भी प्लास्टिक दबने हाया और हॉली हुली ओ चीजां सड़कते आजन मल्ले चे आजन ते कूड़े दे टेर बदने शुरू होजन जिमी के नाने दस्या प्र सुपर की परने हैं देखो जी कर दे वेचे से यूज कर दे हैं प्लास्टिक दे प्लेट कप दे वेचे उन वसी गर्म चीज कान दे हैं तो वह एक्सपोज उन दी है जे दो देना टच कर दी है तेरे चो पॉली कॉलराइड पॉली कार्बॉनेट्स जी बिस्फिनल नादा chemical है और प्रोड्यूस कर दे ने और वो इतना कातक है के और डारेक्ट याने की cancer लई responsible है एक दम और श्रीर ते असर करता है और इस कार के जड़ा cancer दे केस ने देन बद दे जा रहे ने जी जी तो ओदे नाल नाल जिते गरम चीज एदे संपर्क चांदी है खान पीन वाली ऐसे तरह जड़ी बहुत ही ठंडी चीज़ा फ्रिच रख दे हैं असी प्लास ले पेचे ओ ठंडा जितों नाल लगदा है गात ताम ही एदे चेक रियक्शन्स पैदा होंदेने और कई वारे जिन्दा नो नहीं समझ आए असी ये लफाफे गलिया मोले चाह साड़ देने बड़ी टॉक्सिक गैस निकल दी है रिचों और तुसी हरान होगे के एदा जड़ा बेसिक रा मेटीरिल है एक क्रूड ओल है क्रूड तो सारा बन आके जज़ बुंदा है और ओथे मेरीन लाइफ जड़ी है स्मुद्री जीव जड़ा है उनना दे दम कूट जन्दा है असी सड़का दे देख देया है पशू जानवर जड़े प्लास्टिक देली फाफे खान देया उनना दा जीवन संकर चे पैजन दे पिछले दिनी खब आई कि गान ऑप्रेशन किता गया सी किलो प्लास्टिक हो दे पेट चू निकला ए चिंता बड़ा पैदा कर दिया है इससे करके परसाशन ले भी बड़ी बड़ी जम्य बड़ी हो जन्दी है पि लोगा नू चेतन करी है कोई मोहें चला रहे हैं परसाशन ताकि पंजाब च प्लास्टिक जड़ा है लोग इसमों ना करन रिफ्यूज करन और रेडूस करन किसे तरह न है जी बिलकुल सरकार वलों प्लास्टिक मैनेजमेंट रूल्स दोहजार सोला थे उदे बाद अमेंडमेंट भी आई है दोहजार अठारा दे विच जिस विच सरकार ए प्रशासन द्वारा ये अवेर्नेस कैंपेंच चलाया जा रहा है जिदे विच सारे नो अवेर किया जा रहा है कि जड़े तुसी प्रोग्राम करे हों ऐसे प्रोग्राम करके कि प्लास्टिक साड़े वालों अच्छी नहीं है आसी जरूरी है कि आसी उस दी रिस्पॉंसिबिली आया गया है जिदे विच सारे प्रोडूसर्स मैनुफाक्टरर्स ब्रैंड डोनर्स दी रिस्पॉंसिबिलीटी बनाई गई है कि जड़े प्लास्टिक प्रोडूस कर देयां ओ ही मेकैनिजम बनाएं कि जड़े प्लास्टिक मार्केट चो जा रही है ओ वापस मुढ के प्र री यूस जड़े प्लास्टिक दा हो जाए जिदा सड़का बनाँ चे प्लास्टिक दा यूस हो सकता है बहुत सारी हो और चीज़ां बंजन दिया प्लास्टिक दिया जड़े की री साइकलिंग चैन्द है प्र दर्श को सो से है कि कोई पंद्रा तो वी परसंट दे विचक आ ही फ्लास्टिक री साइकल हुंदा है बाकी फ्लास्टिक रीसाइकल हुंदा उर ना ही अधी डीग्रेडेसिन अन्या साड़ली बड़ी बड़ी चुनौ्ती हो गिया दिस तरह के ब्रदोमन से नींदी कह रहे है पि वो बartan जिनाचैसी गरम प्लास्टिक दे बरतना चे गरम खाना पानने आजा गरम पीन वाली चीज पानने ओधनाल भी सानु बिमारिया हुँदिया एक छोटी जे श्ट्रॉव है जिस्तरा जेदना लासी कोई चीज पीनने हा इथो तक की चींगम जड़ी है ओभी खतम नी हुंदी ओभी अपने आप चीज बहुत बड़ा प्लूशन पैदा कर दिया है एओ जी चीजां जड़ी है पैदा हो रही है इनना दा हल की उपराले किते जाने चाहिए देने इस सब तो बड़ा जड़ा जड़ा का आयरलेंड एक देश है योरुप दा उधे विच्छे सब तो दुनिया पर चो जड़ा है और साड़े कोल जड़ी सब तो जड़ा खतरनाक सिचवेशन हागी है फिफ्टी माइकरून जड़े थर लेने जी और रिसाइकल नहीं होंदे जड़ों बिलकुल एक सॉलेड ज़ा बन जड़ा है उदा कुछ भी नहीं हो सकदा और एही जड़े फिफ्टी माइक जड़ा बचया हागा वो प्लास्टिक समयत खा जन देने जी और इसकार को अंदर चला जन दा के वरी छोटे बचया नूँ पता नहीं होंदा है वो भी प्लास्टिक समयत कोई चीज है पैकिंग है टॉफी है क्या किन देने चॉकलेट है और खालन देने गलती ना बड़ी बड़ी प्राब्लम हो जन दी है इससे तरह जड़ी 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 रोड के जन दा दर्यामा दे विच ते फिश खां दिया ने अप इच्छे ज़ासी देखा सी किनी फिशरीज मर गई है फिर ओ फिश जड़ी है हुमन लाइफ जड़ी है कंजूम कर दी है ओ जड़ी ए फिफ्टी माइक्रों दा अंदर जाके पेया रहन दा फिश दे और ओ बोड़ी दे वेचो दे टॉक्सिक रेट्स कर दा है ओ जड़ी फिश जड़ी मार्केट चाजन दी है जन्नों लोग खां देने ते ए उड़ी नाल जाके शेद नों खराब करन दा एक ये भी बहुत प्लास्टिक देले फाफे इस्तेमाल करदा है और तेरा मिलियन टन प्लास्टिक हर साल असी स्मूदर चसूट देने है तुसी दिखो अपने आपनो विक्सित आधुनी कैन वाला समाच जड़ा है ओन वाली नसलाली क्या हो जाया वाता वरन छट के जाएगा क्यों मैंनम ये जो असी जीवन जी रहे हैं जिन्हों असी सो कॉल्ड मॉडन और डवालाप्ट लाइफ के ने है दरहसल ये बड़ी खुद गर्जी वाली लाइफ है असी कोई भी चीज है अपने इस्तेमाल ले वान टाइम यूज प्लास्टिक कर लेने हैं लेकिन असी सोचते नहीं कि जान तुसी का इस वे मिटी ते की होएगा समुदर ते की होएगा ठीक गाल है तो आड़ी अपने नाली एवी कह सकते हैं कि साधे नाल धोका ही है जड़ा आसी कहन दे कि आसी अधूनिक जीवन जी रहे हैं आसी यदी याद करें तो साधे मापे ते ग्राइब पेरेंट्स एक अगयव करेंगा थेला लेकर सब्सक्राइब मन्डी जान आची छोटे चोटे बच्चे औंट्स सित ते अनल जान जान ते सबजी हू सतो उस तरीके से लेकर आउन से अब उस दे अलावा एक गल हर आखे जाना दूनिक जान अघंवाएं कोंड जैसे शेह नान दीून मै हर पंज खाली लिफाफा लेके ओ एक थेली दूद्दा मुफ्त दिन दे ते ऐसी स्कीमा अगर असी लेया आवें ते प्लास्टिक कट हो सकता है उस दे अलावा एक तुसी समेधन शीलता दी गल कर रहे सी मैं एक होर परस्पेक्टिव इंट्रिड्यूस करना चाहरी हूं ओ है साढ़े राइग्पिकर्स था सानू समझना चाहिए कि साढ़े राइग्पिकरcciones रिस्याइक्लिंग एक्टिविटी दे विच मेजर स्टेकोल्डर ने जिनने वी साधी डंप साइट्स हैं उदे विच राग पिकर ते उनके बच्चे छोटे-छोटे इस तो ट सि पर ले दी कि मेरी अपील है सब नू पर लोग अपनी जिम्मेवरी समझन, अफसोस दी कर ला है, पि साधे समाच चे एक क्या जंदा है, पि काम ते हैं चंगा, पर मैं क्यों करा है, कोई होर करें तो फिर चंगा, मतलब कि एक किसी होर दी डूटी है, कि आके काम पूरा करें, असी न करें, प्रसाशन कर ले, बतौ अशुआ है, जड़ी फस्क्तरी चाड़ की बन दी है, जड़ी कंपनी बनादी है, और न कोई है कि लिकस ब्रेड प्लास्टिक अबार्श च नइया पानी, तु ची ब्ल्हा भीट दोड लेज दूदी घाली है प्लास्टिक नशूड करण, तो इतन झाला क्कानून चन शु करून बनाई है कुछ स्टेटा ने बहुत सक्ति किती है तो मैं सुछ इधार भी इधान दे डेटरेंट जड़े मैयर्स हैं लायने चाहिए प्रसाशन वालों बिल्कुल आसी लेवी रहे हैं आसी जड़ी होलसेल मार्केट्स हों दी हैं उते रेगुलर रेड कर दें ते हुने इंटेंसिव कैमपेंज जलंदर मुनिसिपल कॉर्परेशन वालों शुरू किता गया है जिदे विच असी होलसेलर्स थे रेटेलर्स थे उनसे प्लास्टिक लेके कॉन्फिस्केट करके भारी चलान भी कर रहे हैं ताकि एक डिटेरेंट एक एक एक्जांपल सेट किता है वो उन्हीं होलसेलर्स के थ्रू प्लास्टिक प्रोक्योर कर दें तो उत्थे इंपक्ट ना करके असी होलसेलर्स वल्लों ही प्लास्टिक ले रहे हैं तो फेक्ट्रियां जिते लिफाफे बंदे हैं उत्थे बिल्कुल कर रहे हैं मैनुफाक्ट्टर्स की तो हुने रिस सिविल ससाइटी देनाल असी ऐसे स्टेप्स ले रहे हैं जैसे कि कुछ संस्थाएं हैं जो बड़े काट रेट पे वेन्यू प्रवाइड कर दिया हैं लड़कियों की शादी के लिए उस तरह की संस्थाओं की सानू जरूरत है जो ऐसी क्रॉकरी भी रख लें जेरी किसी का फ इस्ट्रिब्यूट कर दे मंडियों में तो उससे भी प्लास्टिक दायूस घट हो सकते बिल्कुल ठीक है दर्सको कई उपराले दा परचाहर सरकार कर दी है उच्छा सोला पॉइंट दसे ने पि जिनना उपराले उपर असी प्लास्टिक दे इस्तेमाल करना कटा सक देयां जे में कि स्ट्रौ दी बरतो जड़ी पाइप ना ऐसी चीज पर ने ओ ना कीती जाए बच्छे चिंगम ना खान कपड़े दी थैलेंदा इस्तेमाल किता जाए बोतलना दी जगा ऐसी डूलूच दूद दी लाके आईए मुड़े इस्तेमाल करना वाले गलास का प्लेटा मत कि आईए अपना बरतन या अपने चोले चिला कि आईए जूज दिया डिब्या ना लिए कपड़े या डाइपर वर्तिये सो एक एंदा पावे है भी हर कोई अपना योगदान दे सकता है खास करके बच्चे जड़े स्कूलाज पड़ देया है जे ओवे मैसेज नूँ समझ कर दिया सारे offices तो भी सारे जिनने corporate ते सरकारी offices हैं मेरी appeal है कि कृपया ओ जड़ी plastic बोटल दा पानी होंदा है उस दा इस्तमाल ना करके असी ग्लास का इस्तमाल करिए उदे विच जैसे पहले होंदा सी पानी ग्लास दे कंच दे-ग्लास दे विच डालके भी आसी पी सक दे उदे विच भी प्लास्टिक बॉटल दा यूज बहुत घट हो जेगा। नहीं करना। सिरफ साड़े देश पंजाब नहीं है दुनिया में चाह है। सारी दुनिया देश ने कठे होके जनिवच कॉंफरेंस किती सी। साड़े प्राइमेस्ट लिंदरा गंदी ने उनुपर जाहिड उपर किता सी। और उस तो बाद ये इस विशेद उपर सारी दुनिया लग पाई है। और प्लास्टिक तु जाड़ा लग पक 40 देश हैं जिन आनने पर्षणला बावन किता हैं कंप्लीटली बावन हैं किता। साड़े देश भी उनाच जाए का है साड़े ने ढेख ने फारां स्टेटा नहूँ आपर्सला बावन किता हैं और सब तो ज्यादा इफेक्टिव जड़ी सिक्कम है, उते इननी तक लिस जाया तो अनो एक भी लफाफा सिक्कम चानी मिलेगा, जी, सिक्कम इतरह नाल मॉडल स्टेट बनाई है, माचल है, इससे तरह चोटे पड़ दे सी ते सानू पता है, के पैंट खराब हो गई है, कास जाए है, जाए है, जाए है, जाए है, बड़ा अच्छा सी लगदा सी, ते एदा कोई हल नहीं है, एक अंदोलन दे तो और और करांती हमेशा बच्चे तो शुरूर हुं दी है, बच्चे जो सी जाकर नो समझा रहे हैं, और बच्चे जड़े ने ओँ आन वले पारत दे, पाविक है, दरसल असी जो चट के जाएंगे, बच्चे ली चट के जाएंगे, कहने ने कि तुसी बच्चे ली जमीन जायदाद पामें पैसा चट के जाओ या ना जाओ, वो अपने आप बना लगे, जो कुछ चट के जाना चांदे हो, तो साफ पानी, हवा और वातवरन च किया रहे हैं, सिक्कम दी तरह पंजाब क्यों नहीं एक अधर राज बन रहे हैं, पी असी भी नो प्लास्टिक वाली राज बना सके हैं, होर कुछ नहीं है जी, मेरा जिनना एक्स्पिरियेंस रहा है, उस से मेरी तो सोच एही है कि एक मेंटल ब्लॉक असी बना लिता है, सा चिक दी प्रॉब्लम कोई इननी वड़ी नहीं है कि अगर हर सिटिजन अपनी रिस्पॉंसिबिलिटी समझे तो जरूर हो सक दी है, आसी हुने तुसी गल कीती बच्चों दी, आसी बच्चों के साथ मिलके, स्कूलों ते कॉलेजों के बच्च दिनाल मिलके, जलंदर मुनि उनना ने बहुत कोपरेट किता, ते अगर प्रशासन ते commercial organizations मिल जे, ते सबका एक सोच बन जे कि सानू प्लास्टिक विहीन होना ही है, ते पंजाब प्रदेश नू प्लास्टिक फ्री करना है, ते आसी जरूर कर सकते, बिलकुल, we are to say no plastic, आसी बड़े, तुसी का तो पक्क कोई रादेना जे कह दी है, पिर प्लास्टिक इस्तेमाल नहीं करना, प्लास्टिक दा लिफाफा नहीं लाना, दूद देई, यहां कोई सब्जी ओस च पाके नहीं कार ले आनी, तो कोई वजा नहीं है कि असी चे काम्याब ना हुए, बस एक वरी इरादा करन दी लोड है, ज़तकी मजूदा टाई में यह दास्था है कि असी dustbin भी प्लास्टिक दा, लिफाफा भी प्लास्टिक दा, सबजी भी, इवन तुसी कह सकते हो कि तेल, खांड, सब कुछ प्लास्टिक देले लिफाफे चान दी है, मैं कह रहे हैं कि bread भी इवन प्लास्टिक देले computer ते plastic लगया, plastic दे कई chairs है, table है, ओ बार-बार इस्तेमाल हुन दी, ओ गाल ठीक है, लेकिन one time use जड़ा है, असी ओस नू मना करना है, ओस नू नहीं करना, मतलब we are to say no, no plastic, खास करके one time use जड़ा है, परदुमन सिंह जी, जिस्तना तूसी हर्यावल पंजाब बारे काफी तु चुर्बा है, हुन एक नाल ही संबंदित विशहे भी है, असी जे हर्यावल दे चादर पादियत अरती उपर, बजाएस दे के असी उन प्लास्टिक दे शीट जी बिचाई जारे है एक तरा ना, तो उसले भी लोगानों बड़ी प्रेरित करन दी लोड है, कि लोग पदे लगान, लगानी नहीं, बलके उनन दी पालन करन, उनन दी संभाल करन, उस बारे तुसी की कहना चाहते है, जिडे प्लास्टिक दे लफाफे नल सड़ा तर्ती च नुकसान हुंदा, पहली गल्ता सीप पानी थल्ले जमीन च नहीं जाएगा, और बड़ी इंट्रेस्टिंग रिपोर्ट है, कि बंगला देश दे जड़े फलड आये सी, ओ दे विच एक कारन ये भी दस्या गया सी, कि ओ थे इन्ने प्लास्टिक यूद उन्दा सी, कि ओ जमीन दे विच थल्ले प्लास्टिक दे प्लास्टिक दा इफेक्ट जड़ा बोड़ी दे उते या जिस तरह सी पॉलुटेड डाइट लह रहे हैं, तो जरूरी हो जड़ा है कि बोड़ी दा इम्यून सिस्ट्म जड़ा है, स्ट्रॉंग कीता जाए, और इम्यून सिस्ट्म जड़ा ताहीं स्ट्रॉंग होएगा, साफ हवा, पानी, सब कुछ मिलेगा, और हवा जड़ी है, सिर्फ ओ ही अच्छी हवा है, जिता तुसी गल कई अबब इनानक दी, पावन गुरू पानी, पिता, माता तर्त मरते हैं, तो उन्हाने सिगनल देता हैं से भी लोग को, हवा नू तुसी पावन नू गुरू समझ जे ते मा, तर तर तीनो मा समझा, जे ते तिनों चीज़ा खराब करती हैं, उन्हाना हवा नू जड़ी ऑक्सीजन है, वो लाइफ है, हवा माइनस ऑक्सीजन इस इकल टू ड़ेथ, जे असी बचपन चे शेमी सत्मीच पढ़ दे सी शहाय तो उन्हानों याद होएगा, यादर रांदा है, वो सी नहीं छट सकदे हवाच, और सिर्फ तु नहीं है दिवेच, पौदे ऑक्सीजन देने, और ऑक्सीजन इस लाइफ, जे एवन केमिस्ट्री दिवेच, पानी नू एच टू होगा है, जन्दा है, दो पार्ट हाइड्रोजन है, एक पार्ट जड़ा कम किता है, जड़ा पॉलुशन बारे, और लोकां चे इननी अवेरनेस आई है, एक आंदोलन छड़े है, लेकिन इस तो भी अग्गे जाना पहेगा, जी, बहुत अग्गे जाना पहेगा, और पंजाब चे जे असी देख दिया है, हॉस्पिटल्स खास करके जलंदर चे हस् कैंसर वर गिया है, बिमार जड़े लोग ने उनना दी गिंती बद रही है, उदे पिछे एक मुख कारन जड़ा है, वो प्लास्टिक ही है, प्लास्टिक ऐसी है, टॉक्सिक गैसेज पैदा करता है, जड़ा की शरीर नो और शरीर दी इम्यूनिटी नो बहुत जादा असर बंदा है, एक जहर निकल है प्लास्टिक दे बिचो, सानु इस पारे बड़ा गहराई ना बिचार करना पावेगा, क्यों मैं तुसी मतलब जो दो अवेर्नेस कंपेंच चल दी है, जिस तरह तुसी सैमिनार कर दो, स्कूल जा गई, या सिख्छन संस्ता माँ चल, इनना सार जड़ा रियूज हो सकता है, पर आसी सोच दे नहीं है, ते उसनों सट सुट देते हैं, उस दे विच भी आसी स्पेशल एंफिस देंदे हैं, जिए जैसे एक एक जामपल देंदे है, कि साड़ा जड़ा पैन होंदा है, उस दे विच एक रिफिल होती है, रिफिल ते खतम ह हो जान दी है, लेकिन जड़ा पैन का कवर है, बना होंदा है, असी बहुत वारी उसनों रियूज कर सकते हैं, सानों नहीं वी करना है, ते असी कलेक्ट करके जो से किसी गरीब संस्था, किसी गरीब बच्चों को डिस्ट्रिब्यूट कर सकते हैं, ताकि उनना दा खर्चा भी बच जे ते प्लास्टिक दा रियूज भी हो जे ऐसी तरह ग्रहनिया नों भी असी एजुकेट कर देयां कि बहुत गरों विच ऐसी प्रैक्टिस हों दी वी है कि जड़ी प्लास्टिक के लिफाफे तुसी लेके आयो उसनों अक्यूमिलेट करके एक जगा एकठा करके हो सके मिल्कुल ठीक दरसल ए जिदों ए मोहम चली है वातवरन दिवस्ते मोके थे और यूवन नों भी सारी दुनिया चेस उपर जोड़ देता जा रहा है ते थ्री आर्स दी गाल हुई उस तो बाद पांच आर्स दी गाल हुई उ थ्री आर्स की से जिनना दी उपर साइकल हो ही साढ़ जी ही है कि जितनी तो कट यूज़ कर सके उसको रिडूस ही कर लिओ जी तो अधन में पर में शनक्रज को के को सकते हैंरे क्याए यही मेरा मैसेज बारी बारी एही है कि जिनना तुसी सेग्रीगेट कर लोगे ड्राइवेस्टे वेट वेट वेस्ट उनना ही जिड़ा ड्राइवेस्ट में प्लास्टिक गत्ता कंज अंदा है ओ रीसाइकलर्स दे कोल इसली पहुंच जेगा ते साइन्टिफिकली पहुंच बिना आले दॉले गंदिगी पहुंच आए ओ जिननी प्लास्टिक रीसाइकल हो सकती है ओ इसली पहुंच जेगी पर ओ तभी हो सकते है जब तुसी देख देखिएँ है कि साठी डंप साइट ते रैकपिकर किस हालत में ऑपरेट कर दा है तो ऐसी समझ सकते हैं कि जड़ी जो 60% निकाल सकता है उसकी बजाए वो hardly 30-40% निकाल पांदा है क्योंकि हालत उथे ऐसी होंदी है कि उदे 100-200 मीटर के दाइरे दे विच भी खड़ा होना मुश्किल होंदा है अंदर जाना तो दूर की गाले तो मेरी अपील एही है कि ग्रेनिया नू ते कारों दे विच रेस्टराउन दे विच होटेल्स दे विच तुसी अपना गीला कुडा सेपरेट कर लेओ उसकी खाद बन सकती है उसको एक घर में ही छोटी सी मिट्टी के पॉट में भी तुसी डाल दोगे तो बिना स्मेल के बिना किसी मच्छर मखी के उसी खाद बन के तुसी अपने किचन गार्डन दे विच यूज कर सकते हो ते जड़ी ड्राइब वेस्ट प्लास्टिक है गता है वो उसने बाद हफते में एक वारी भी तड़े कर तो जाएगा तो डिरेक्ली रिसाइकलर दे कोल जा सकता है ते जादा से जादा उस दी रिसाइकलिंग हो सकती है इस तरह आसी थी आर्स रिड्यूस रिजूस ते रि तो उसी को नहीं मेर को थाल लाएगा मैं ओस थालेच लाके जानी है तो उसी रिफ्यूस करो पी दूद्दा पैकट नहीं लाना असी खुला दूदा अपने बरतन चुपाना है तो उसी रिफ्यूस कर सकते हो पी जड़ा भी वेक्ति प्लास्टिक दाले फाफा दे रहे है या प्लास्टिक दी पैकिंग चे दे रहे है साधीक जिम्यवरी है अपने देश प्रती जे एक सो पच्छी क्रोड लोग अपनी अपनी जिम्यवरी नूँ समझनगे और अपनी जिम्यवरी समझ के इस देश नूँ प्लास्टिक मुक्त करना चानगे तो मैं सुए दना सब क जिस तरह री यूज दी कल कर देयां, ओ प्लास्टिक दी चीज जिन्नों की बार-बार इसी इस्तेमाल कर सक देयां, जिसना बककट है, कोई डस्पीन है, या कोई ऐसी चीज है, या कोई और ओदा आसी करिये इस्तेमाल, लेकिन जड़ी वन टाम यूज है, ओस नो वसी रिफ् हो सकता है, ना रिफ्यूस हो सकता है, ना ही रिसाइकल हो सकता है. लाइफ सेविंग ड्रग्स ने, अनो गुलुकोस लाया जानदा है, जयते आनल देखो तो कई कमपनियां जड़ीया ने, वो प्लास्टिक दे बैग ज़े गुलुकोस बैग हो रहे हैं, पहले शीशे जड़ीया ने, उन भी अच्छे कमपनियां शीशे च पैक कर दिया ने, लेकिन कुछ लोग जड़े है, वो एससरा थे कम कर रहे हैं, शीरंजिस जड़ीया ने, वो प्लास्टिक देए, जड़ीया ने बोडी चे इंजेक्ट करना है, इससरा थे जड़ीयां मैडिसन से ही जगिया ने, उन लो प्लास्टिक देशे आम ने खांग दित तो सी दुआ लालो कोई लालो तो नो प्लास्टिक दी शीशी चे मिलेगी उन्हें एजड़ी सरकार दे लेवल दी गल है ये किदे ना किदे जाके इनू बड़ी मैन्यूटली नाल देखना पहेगा कि अगर नुकसान है तो हर जगे नुकसान है तो है नहीं के शीशे दी दौाई पैक किती उन्हें प्लास्टिक दी नुकसान नहीं करेगी वो भी करेगी सो ए जागरुकता अंदोलन जड़ा है वो इस तरह होना चाहिएदा है के शुरुआत हमेशा करांचों हम दिया है असी अपने बच्चे हैंनों सिखाईए और सरकार नो सखत होना एक विशे अलग चलाया है ज साथे कनून भी ने, स्लोगन भी ने, गल्ला मी बहुत है लेकिन अमल काट है अमल ची असी मार खाजने जटके लोड थे अमल दी है दरेसल जिदो असी थ्री आर्स याँ फाइव आर्स दी गल कर देयां एक सब्तों इम्पोर्टेंट आर जड़ा है वो है रिस्पोंसिबिल और यो सारा काम खत्म करेगा फाभय माले खेतब करेगा लेकन कोई करेगा मैं नहीं करना यह रिस्पोंसिबिलिटी जडिये बहुत जादा है प्रशाशन ले प्रचल लोग रहन प्रशीम इस्तिमाल करन वाला व्यक्ति ले स्कुत विरम इस कॉcej पच्चित कुभर स्च्छ जड़ागी यह देश पूरा नहीं कर सकदा, बिल्कुल, आर भी इस रिस्पॉंसिबिलिटी यह अपने आप चे बहुत ज्यादा जरूरी है, तुसी के महसूस कर दियो, बताओ और पर साशक, मैं तॉर्डिनल यह भी शेयर करना चाहन दियू, कि अगर असी, जड़े तुसी थ्री आर्च दसे, रिड्यूस ते, रिउस ते, रिउस ते, रिउस ते, रिसाइकल, अगर असी उसनू सीरियसली ले ले, ते, कूड़ा जड़ा है, वो दस परसेंट रह जेगा, और उस दस परसेंट को, फिर, डिस्पोज आफ भी करना, बहुत ही असान हो जेगा, उसनू सानू नहरों ते, ते, रिवर्स ते, समुदर ते नहीं पॉना पहेगा, असी उसको, वड़े जिते, जिड़े, सिमेंट प्लांट्स होंदे है, या असी गलकिती, रोड मेकिंग ते, हुने मैंडेटरी कर दिता गया है, कि इंदर सरकारवलों, कि उसनू किते न कहीं, यूज कर लिया जाएगा, तो रिस्पॉनसिबिलिटी, अगर हम अपनी इतनी समझें, तो अगर कुडे की पर्मिनेंट निजात, अगर हम कुडे से पा सकते हैं, तो इसको ध्यान में रखके, सुबह उठके यासी सोच लें, कि नहीं सबजी नहीं लेके, प्लास्टिक में ओनी है, दूद नहीं लेके ओना है, जेड़ा री पाइकेज मेटीरियल है, उसी तुसी गलकिती की ब्रेड, ते चिप्स ते पैकेट अंदे हैं, लेकिन रूल्स ते विच री पाइकेज मेटीरियल कोई-कोई अलाउट किता गया है, वो इसलिए कि कि अब चिप्स पॉसिबल नहीं है, कि किसी और तरीके से बेचे जाएं, जिससे उसकी हाइजीन भी मेंटेन हो सके, तो कुछ री पैकेज मेटीरियल वो हाडली 10% जिड़ा कच्रे का है, वो रह जानद है, तो बाकी जिड़ा 90% है, उसे वेच अच्छी साड़ी सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ के, आसी जरूर उस समस्या का निजात पा सकते हैं, वैसे थी एक घ्याल च गाला निया प्रदुमन सिंगी, पी साड़े जड़े भुजूरक सी, साड़े पेरेट साड़े सी, या साड़े पिछली जड़ी पीडी सी, मैं सोच दाओ जाधा समयधार सी, उननों पता सी भी एचीज मनुखी सेथ वास्ते, मनुखी पविखवासते अच्छी नहीं है, इसी करके को करो थहला लागे जानदे जा, जान लागे जान दे सी, और कारविच मिटी दे बरतन भी रख्दे सी, पितल दे बरतन रख्दे सी, और पलास्टिक दे सी शीजा थे हार्ड़ी लिख़नों मिल दे सी. इक जिसना मेरम ने गाल किती भी एक कन्वीनियस सूलत नूँ देखके असी सारा कुछ कमफर्ट जोन चे चलेगे और असी पुल गे कि एदा नुकसान की होगा मैं समय दाए कि अग्यानता है सानो पूरी नौलज ना होना लापरवाई भी है और ऐसा नहीं है कि असी बंद प्लास्टिक दाए जड़ा एक बिगस्ट चैलेंज है असी इनू मीट आउट नहीं कर सकते प्लास्टिक सारे देश्ट नहीं है तुसी सिंगापुर चले जाओ तुन सड़का नहीं है साफ मिलनगी है खूड़े जाओ एक तिनका भी नहीं मिलेगा तुसी जपान चले जाओ जपान नहीं होनों भी जड़ा हो पूरा अगर बार पे या तो चुक के अपनी जेब चप के साड़ने प्राइम निस्टर ने काल ता जरूर दित्ती है सुचपारदी लेकिन जम्मीवारी साड़ी बन दी है करे नंकरे हर पारती दी जम्मारी जम्मारी मन दी है के असी यह तू से रिचड़ाएं तो यह जड़ा विशे है इनसान दे जिंदगी नर समन्ध है जानव पौधा पड़ा नहीं है फिर तूसी देखोगे के जड़े जिस तरह हुने प्लुशन दाई है गा जड़ी कैंसर साड़ी बिमारी है दमा है टीवी है एजड़ी पॉलिराइड्स ते एजड़े खाने नाल जड़ियां गरम करके सी चीजा खाने ना एज किनदे वास्ते भी ए रहा है इसकिन दी प्राउलम्स एजड़ी बढ़ियां पैदा हो रही है ने इसाधे ना टच करदा है जड़ु प्लास्टिक बच्चे टच कर दे आसी टच कर दे है तो एसाधी स्किन दे उत्ते जाके ए रिक्शन देने क्योंकि एक केमिकल है का सारा है तो ए मैं सुने था क प्लास्टिक बच्चा नू लंच बॉक्स टे प्लास्टिक दा ना दिया इस्टील डबिया दे दिया कोई प्लास्टिक दा बरतन असी माइक्रोवेब चना रखे कोई डिस्पोजबल गलासेज पलेटा एह हुजियां सी इस्तेमाल कार्चेत ना करिये तो यह सारा कुछ अस हुली हुली शुरुवात हुएंगा थाई के पहुंचाँगे च्छोट च्छोटे स्टेप हर एक नाग्रेक अपनी रеспॉंसिबलिटी अपनी हेल्थ के लिए अपनी बच्चों के लिए समझ के ले ले लिए जी टे शुरुवात ही हो जेगी ते रिसल्ट भी मिल जेगा जड़ा रबड है एक तरह नाल, वो नाश नहीं हुदा, असी जी उसनों अवाइट करे, एक छोटा ज़ा स्ट्रौ जड़ा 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 पाइप नाल, असी कोई कोल्डरिंग पिन्या या होड्रिक पिन्या है, वो स्ट्रौ उसी देखो, वो भी खतम नहीं हुदा 200 साल तक, तो किन्ना गंद, किन्ना कच्रा जड़ा है, वो साड़े समाज वित्पद्दा जा रहा है, तो स्वाच पारत, स्वस्थ पारत, सोना पारत, शक्तिशाली पारत, के में बनेगा, जैसी अपनी जिम्मेवरी पूरी नहीं करांगे, हुन्च सवाल है, पि जिस तरह तुस कि में हर साल जन्गलात थे, बूटे लेन जानदा सी, ता मैं पिछले बारा साला तो एक कम कर रहे हैं, आप दिल गांदा, ते उत्थे में जन्गलात हो ले कहने सी, ठुकराल जी, आप बूटे सारे ले जाओ, ते मैं कहने सी, नहीं नहीं लोड़ा है, ते ऐस वारी में दे जाए दा कितों मिलेगा, मैंनो स्वाँजना चाहिए, मैंनो निम चाहिए दी है, पिपल चाहिए, एक अदे अकटे अके निस नहीं है, जड़ी एहमियत है, लोगाने वड़सप ते ही, लोगान परचार होगी, साइंस दे बिच्छे एक्सपरिमेंट होए है, मेडिकल रप कि यह जड़े कुछ देश ने मलाया बर्मा जी आइलेंड बगएरा एथे सतर सी सार पहले एक बैमारी फैल के सी थे बच्चे चोटे मरने शुरू हो गए सी उत पर जुनाइटेड नेशन्स ने कैन जी नू किया सी कि यह जाकर इन्वेस्टिकेट करो और उनने सारा फिर जाक इक बंदेनों ताहां जाके सेरे चड़ेगा असी ताहुने ऐस्वरी हर्यावल पंजाब लो जी असी एक मोहिम चलाई है के करदे वेचे फीमिल इचु है ताहां आसी एक बूटा लगा के ऐसी कहने बेटे इसको भी आप राखी बांदो ये तुमारा भाई है मोहिम दी गल करें गुर्णानिक देव जी माहराज जीदा पांसव पजामा जनम देहाँ और पौदे दिते जा रहे हैं परशाद दे तो और ते पिसी जाके पौदे लगाओ और पौदे लगाओ इना बलके उनना दी परवरिष करो उनना उनू पानी दियो और देखो कियो पौदे जड ने तो पहल किती है पर लोगां दे परचार किता जाय ताकि प्लास्टिक दे बृतों काठ होबे बच्चया नू स्कूल आच बच्चया नू कॉल जाच यूनिवर्स्टिच परसाशन साथ देना चाहिदा है ताकि एसी प्लास्टिक तो निजाद पासकिये क्योंकि सारी साफ करना है जैसे वातावरह नो साफ करना है तो साधे रस्ते चे जड़ा दुश्मन खड़ा है वो प्लास्टिक ही है तुसी आज बतोर परसाशक आमन क्योंकि जिलंदर स्थानिक परसाशन चे बहुत बड़ी जिम्मेवरी निभा रहा है तुसी आज शुरोते नो की मैसेज देना चाहोगे तुसी प्लास्टिक नो ना करनी है और इस नो इस्तेमाल नहीं करना मैं सारी गलबत को एक इसी मैसेज में कंडेंस करके एह ही कहूंगी कि जिड़े रेजिडेंट्स है साड़े ग्रेनियाओं को एह ही मैसेज है कि जैसे कि आपने का किचिन को कम से कम प्लास्टिक मुक्त कर दे कर दें सबजियों तो लेके माइक्रोवेव ते बरतनों चाहे वो होटल हो, रेस्टरांट हो, चाहे वो उस दे अलावा शॉप्स हो, सब दे कोल आसी वेख दे हैं कि दुज्जा कपड़े दा लिफाफा भी होंदा है, ताह भी वो थोड़े से पैसो के लालच में वो प्लास्टिक यूज कर दे हैं ते प्लास्टिक वितरित कर दे तो आनो एही अपील है कि सिर्फ और सिर्फ कपड़े दा या कागस दा लिफाफा तुसी यूज करो, आसी स्कूल दे विच मैनो यादे एकोलोजिकल क्लब होंदा सी, ओ सारे स्कूल दा टार्गेट रख्या उन्होंने एक वारी कि एक लाख दो लाख आसी कागस दे लिफा अलब पड़ेगा, उसके अलावा सारे ऑफिसर्स और और सारे क Judah आफिसस्ट्रेस थे सरकारी आफिसस से एही अपील है कि प्लास्टिक दी बोतल की वर्तों ना करें, प्लास्टिक सिर्फ कांज की बोतल तो इस्तमाल करें, इसी क्रौकरी राके रखें, जेडी रेंटल बेस पूरी कोशिश कर रहे हैं, आसी bottle crushing machines भी ला रहे हैं, जिस दे विच plastic recycling easily हो जाएगी, ते सानु तवाडी support चाहे दिये, वद तो वद इस मुहिम में शामिल होके, पंजाब परदेश को plastic free कारंदी साधी responsibility है, उसको सब मिल के निभाएं. जे बिलकुल ठीक है, और NGO's भी परदुमन सिंधित उसी NGO देना जुड़े हो है, NGO पामे तार्मिक पदरते हैं, पामे समाजिक पदरते हैं, पामे नागरिक पदरते हैं, वो बहुत वड़ी पूमिका ने भाएं सकते हैं, जिदा एक पेर लगाना जरूरी है, उसे तरह प्लास किर्टन दरवार सी, उस तो बाद स्टार लगाए गए पाध्यानी, पाध्यानी स्टेज तो जानकर ही दिती गई, मेरे खुद मेरे शरीमत जी कैंसर ना डेथ हो गई सी, और मैं पिछली वारी उना दा बरसी मनाई है, ते मैं गुर्द्वारे दे विच बूटे ना परशा जा आचे भी है, मैं और बेंती करा, कि मैं अर्ज किती सी के एक अंदोलन है, असी एस अंदोलन दे पहली स्टेज च बच्चेंच जा रहे हैं, दूजी स्टेज वेच असी कराध वेच लेडीज को जा रहे हैं, उनना ओन एजुकेट करन लेगे, लफाफें बारे, पोदें बारे सारा ही और असी एक मैसेज देना चांदे हैं पंजाब दी गुरुम पीरा दी तरती जे के जिनने साड़े संत मात्माने वो क्योंकि लोग उना मानता पड़ी है उननों मंदे ने उननों कहना मंदे है कि वो सारे इस विशे ते खत्रा महसूस करन जड़ा साठी हूंद न लेकर अजे कम संता मात्मा वलों जिदों में साठे देश ते आस पाढ़ लो जिदों में यथे प्रावल्म्स आई संता मात्मा नहीं बहां पड़ी है और देश दिया गवाई की तो मेरा ही मैसेज है जी और गुरु माहराज जी ते सानुम बहुत पहले ही उपदेश देग करिए वड़ी कालते है कि केने कि बी एए चेंज असी खुद एक बदल नगे परिवर्टन बनिये शुरुआत अपने तो करिए महात्मा गांधी जी कैने तुसी देश बदलना चान देओ तो तो उसी शैर बदलो जो शैर नूं बदलना चान देओ तो पिंडड बदलो आपने तो शेरिवात करे, आइद करे शपत लेए, कसम लेए, no plastic, reduce plastic, refuse plastic आपने तर्चा तोड़े कार्च तोड़े अपने सरकल जारी रेगी ते इस दिनाली मैं परदुमन जीदा और मैडम आशिका जायन जीदा बहुत बहुत तानवा दिया है दर्श को तो अड़ा भी बहुत बहुत शुक्रिया इससे तरह कोई विश्या लागे फिर मिलांगे इजाज़त देओ तानवा